नमस्कार, Newsplus24 में आपका स्वागत है और मैं हूं आकांक्षा आपके साथ। हाजिर हूं बॉलीवुड की इस खास खबर को लेकर। 2018 स्टार किड्स के लॉन्च के लिए बड़ा साल रहा है। 2019 में भी कई स्टार किड्स लॉन्च होने वाले हैं। इसी क्रम में एक और नया नाम जुड़ गया है। यह नाम कोई और नहीं, बल्कि जाह्नवी कपूर की छोटी बहन और बोनी कपूर की बेटी खुशी कपूर का है। जी हाँ, जाह्नवी कपूर ने फिल्म धड़क से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की है और अब खुशी कपूर की फिल्मों में आने के लिए भी तैयार है। और ऐसा हम नहीं, खुद करण जौहर कह रहे हैं। जी हाँ, करण जौहर ने संकेत दिया है कि अगले साल खुशी कपूर भी फिल्मों में आ सकती हैं। हाल ही में करण जौहर ने नेहा धूपिया के शो नो फिल्टर नेहा पर आए थे। करण ने उसी दौरान कहा कि अगले साल जावेद जाफरी के बेटे मिजान भी फिल्मों में आ सकते हैं। इसी शो के दौरान नेहा ने करण से पूछा कि अगले साल किन किन स्टार किड्स की लॉन्चिंग हो सकती है। इसी सवाल के जवाब में करण का कहना था कि खुशी कपूर और मिजान फिल्मों में आ सकते हैं और मिजान के बारे में जहां करण ने कहा कि मिजान बेहद ही टैलेंटेड डांसर परफॉर्मर के रूप में दर्शकों के सामने आ सकते हैं, वहीं खुशी कपूर बेहद सुंदर और टैलेंटेड है। हालांकि करण ने स्पष्ट नहीं किया है कि खुशी और मिजान किस साल हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में लॉन्च होंगे। वहीं दूसरी तरफ खबर है कि संजय लीला भंसाली जावेद जाफरी के बेटे मिजान को लॉन्च करने की तैयारी में है। खुशी कपूर की लॉन्चिंग को लेकर अब तक कोई भी चर्चा नहीं है, लेकिन करण के संकेत से लग रहा है कि जाह्नवी की तरह खुशी भी करण ही लॉन्च करेंगे। करण ने शो के दौरान ये खुलासा नहीं किया है, लेकिन दोनों की लॉन्चिंग कब तक होगी और उस फिल्म का नाम क्या होगा, सो यह कह पाना अभी काफी मुश्किल है। खुशी की लॉन्चिंग फिल्म कौन सी है ये बताना बहुत मुश्किल है। धन्यवाद।